हुआ हुआ है द्वार का सेक्टर अच्छे प्लॉट नमबर ते रहा है आज हम ग्राइमेंड उता रहे हैं फोर बेट्रूम का लगजरी काम किया हुआ अभी सोसाइटी का यह में इंट्री है इधर आपका में रिष्टी है और यह चला जाता है सेक्टर तो सामने यह सोसाइटी है वगर में पाम है यंगेश्ट्र अपार्टमेंट है प्रग्या अपार्टमेंट है सामने रोड के पोजिट है तो हम चलते हैं अब सोसाइटी के अंदर सोसाइटी के अंदर कर देखने के बाद हम फ्लैट में चलेंगे पार्क है काफी ग्रीन पार्क है सोसाइटी के बीचों बीचे पार्क दिया गया है देख सकते हैं सोसाइटी के बीचों बीच पार्क है काफी अच्छा ग्रीनरी बना रखें यह आपका पार्किंग एरिया है यह में गेट है अब हम चलते हैं उपर फ्लैट देखने हैं है दोस्तों मैं नमबर वन प्रोपर्टी गुरू से ध्रेंदर सिन्हा आज आए हैं टैमेंड स्कॉर द्वार का सेक्टर छे और वेडरून का फ्लैट है चलते हैं ट्री यह वो आपका उडेंड का दोड़ यह आपका ट्राइंग पॉल सिन्ग सड़ा किया हुआ है लगजरी सड़ा वर किया हुआ है छोटे आपका ट्राइंग नीग के सामने आपके बड़ी बलकनी आती है इस बंक हम चुटें इस बलकनी का साइज आप देख लिए जिर से कॉर्न का फ्लैट हैं फस्ट फ्लोर का फ्लैट है यह भी आपकी बलकनी है पिल्कु इसके बार कोई फ्रैट नहीं है और अगे आगे आप जाते हो तो आपको चला जाता है सेक्टर दो जहां पर प्रग्या है एस्पी यूथ है एंपी एस्सी है यह आपका डाइंग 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 एरिया हो गया है फर्स्ट रूम में चलते है कि फर्स्ट रूम का साइज आप देख सकते हैं कवर यह बना हुए वीडियो को पूरा लास्ट तक जेखेगा क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको प्राइस भी बताए जाएगा और भी कई सारे पॉइंट बताए जाएंगे यह आपका बात रूम से बाहर निकलते है फिर ट्राइंग डैनिंग में क Chongly एक compete में देखिते हैं का साइज लग रहे हैं आपके राइच हाथ में किचेन है कि कुली मॉडलर किचेन है और का यह आपकी अच्छा सटंडर साइज है बढ़ा साइज है हभा ही ऒंक यह गाउआ है कि का इसमी रगई लगा हूँ है कि बाशक्रिया चेश्ट में बिल्कुली शुच्यट में चनीज़ काफी बढ़े ऊच्छा लिए की प्या को स्पूलू को अश्igor के कफी ज़ुन अच्छा किचेज बना हूर किया दियाए अब ओधर आप अपना सोफा सेट लगा सकते हैं कि एल सेप की है सकेंड रूम में चलते हैं कि सकेंड रूम में भी आपकी बालकनी में कि ज्यादा छोटा भी नहीं है ना बड़ा है कि यह पार्किंगे नीचे के वार कोई कॉर्नर का बिल्कुल फैस सामने आपका अपका सॉप है सोसाइटी सॉप रूम का साइज आप देख सकते हैं इसके साथ ही इस पर देखते हैं यह बाग्रूम है यह ज़िए आगया है बाग्रूम है कि रूम का साइज काफी अच्छा है डेवल बेट लगने के बाद भी अच्छा खासा स्पेस है एंड आप चलते हैं थर्ड बेड्रूम थर्ड बेड्रूम का साइज आप देखें इसके साथ भी एक स्लाइडर वाली है कबड दी गई है एंड और कॉमन बाद राइंग डानिंग के साथ भी है और रूम के साथ भी है अच्छा तीम बाद रूम हो गए इधर भी आप एक रोड रेक पर लाद दिया गए है सामने आपका विंडो है एंड फोर बेड्रूम इसके साथ भी दूसरी रूम के साथ भात रूम हो अच्छा है इसके साथ कवर्ड लिया गए है और इसमें विए एक चोटी है चोटी नहीं है और गोल जैसे एक चोटी बाल के नहीं है कवर्स पे समान रखा हुआ है इसलिए बाहर से ही दिखाड़ा हम आपको तो मतलब बहुत ही अल्ट्रा लगजरी नहीं पर वेल फर्णिस सिंपल सोवर्स काम है जिसमें आपको सारा न्यू ब्रांडेर्स फिक्स साब कुछ किया गया है फॉल सिलिंग किया गया है किचन फुल आपका ड्राइंग का भी स्पेस अच्छा दिया गया है साथ ही बालकेनी है यहां पर आपका डैनिंग लग जाता है तो दोस्तों यह आज हम आये थे डामेंडे स्कूर यहां पर रो और विल्कुल रो कंडिशन में फ्लैट भी अबलेबल है जो आपको मिलता है दो करोड मे और यह अल्टरा लगजरी फ़र्निश काम किया है जिसमें 30-40 लाग का काम किया गया है तो इसका भी प्राइस आपको महम बताएंगे साथ में यहां पे कई सारे सुसाइटी सेक्टर दो में काफी अच्छी पड़ गया अपार्टमेंट है 3 प्लस सर्वेट वहां भी आपको तो तीस चालीस के असपास मिलने का रेट है एंपी एसी है पहुने दो करोर का मिलता है यंगेस्टर अपार्टमेंट है वहां भी अबलेवल है दपाम है वहां पे धाई करोर 25-24 का मिलता है तो इस तरह कि यह सेक्टर चे है यहां से मार्केट भी आपको पड़ जाता है दोस्तों इसकी आस्किंग प्राइस जो है वह है आपका 2.38,000,000 फिर से मैं बता रहा हूं 2.38,000,000 है क्योंकि इसमें 30-40,000,000 का काम किया गया है चाहे वह कवर्ड हो चाहे उडिन वर्क हो चाहे फ्लोरींग हो चाहे लाइटिंग हो चाहे लेक्रिसीटी हो चाहे सेयर करें और प्लीज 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 सब्क्राइब करना नहीं बुलिएगा थैंक्यू दोस्तो